Hello students, welcome to Prince Civil Service YouTube channel. स्वागत है हमारे YouTube Channel पे और हम कवर कर रहे हैं Rajasthan Geography की कंप्लीट सीरीज है जिसमें अभी तक हमने इंट्रोडक्टरी लेक्चर के आपको फाइव लेक्चर्स प्रोवाइड कर दिए हैं। आपने अगर अभी तक वो लेक्चर्स नहीं देखे जरूर देखिएगा, क्योंकि उसके अंदर बिल्कुल बेसिक बेसिक फैक्ट्स कवर किए गए हैं और ये वो फैक्ट्स हैं जो कि ras के लेवल पे ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं। तो आज हम क्या-क्या चीज़ें कवर करने वाले हैं, आज हम बिल्कुल जो बेसिक चीज़ें होती हैं जैसे लॉन्गिट्यूड, लैटिट्यूड, उसको एक बार देख लेते हैं कि लॉन्गिट्यूड बेसिकली क्या होता है और लैटिट्यूड बेसिकली क्या होता है। देखिए, इसको हम कंसिडर कर रहे हैं अपने ग्लोब, और जो ग्लोब में ये जो सेंट्रल लाइन होती है जो कि जीरो डिग्री से पास होती है, इसको हम क्या बोलते हैं, इक्वेटर बोलते हैं। और इस इक्वेटर के बिल्कुल पैरेलल जो भी लाइनें जाती हैं इसके लिए हम कौन सा वर्ड डिनोट करते हैं, इनको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, लॉन्गिट्यूड या लैटिट्यूड। ये होती है आपकी लैटिट्यूड, राइट। और जो लाइंस आपकी पोल टू पोल कनेक्ट करती हैं इनको हम क्या बोलते हैं, इन लाइंस के लिए हम कौन सा वर्ड यूज करते हैं, इनको हम डिनोट करते हैं लॉन्गिट्यूड, ठीक है। ये सारी चीजें हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि जो Rajasthan की लोकेशन है लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड के अकॉर्डिंग कि, कहाँ पे सिचुएटेड है, ये हम ऑलरेडी कल के लेक्चर में देख चुके हैं, जिसके अंदर हमने जो Rajasthan की जो लेंथ है टू एट हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स kilometre और eight six nine kilometre length and breadth हम ये ऑलरेडी देख चुके हैं Rajasthan की। और ये जो लेंथ एंड ब्रेथ हमने देखी है इसके अंदर हमने लॉन्गिट्यूड एंड लैटिट्यूड दोनों चीजें कवर की थी कि आ, आपका होमवर्क है, होमवर्क है ये मेरा क्वेश्चन है आपसे कि Rajasthan की लॉन्गिट्यूड एक्सटेंट कितना है, लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट कितना है और लैटिट्यूडनल एक्सटेंट कितना है, राइट। ये तो हो गया हमारा क्या कि हमने लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड क्या होते हैं उसके बारे में समझ लिया। नेक्स्ट आता है कि जो एक वर्ड आता है ग्रिड। ग्रिड किसको बोलते हैं, एक स्पेसिफिक ब्लॉक किसका, लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड के मिक्सचर के लिए जो वर्ड यूज किया जाता है उसको बोलते हैं ग्रिड, राइट। चलो एक और वर्ड हमने देख लिया ग्रिड। अब सवाल ये आता है कि जो आ, आपका Rajasthan है या फिर जो इंडिया की लोकेशन है वो किस जगह आती है, वो आती है आपकी नदर्न हेमिस्फीयर के अंदर आती है, राइट। हेमिस्फीयर कंफर्म हो गया। और कल हमने ये भी कवर किया था कि कौन से साइड में आती है, ये आती है आपकी नॉर्थ ईस्टर्न डायरेक्शन में आती है, ठीक है। तो ये हमने एक बार थोड़ा सा रिवाइज कर लिया और अब वापस चलते हैं जो आज का हमारा टॉपिक है। आज का हमारा टॉपिक कौन सा है, जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है जो कि जाती है twenty three and half north से जाती है। क्या Rajasthan में से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जाती है? आंसर है यस। कितने डिस्ट्रिक्ट में से जाती है? ये दो डिस्ट्रिक्ट में से जाती है। कौन सी कौन सी? बांसवाड़ा और डूंगरपुर। और कितने किलोमीटर की लेंथ है, यानी कि कितने किलोमीटर के एरिया को कवर करती है, ये 26 किलोमीटर का एरिया है जो कि कवर करती है दो डिस्ट्रिक्ट के अंदर, बांसवाड़ा और डूंगरपुर।
ये सारी चीजें यहाँ पे लिखी हुई है जिसको हम 23 एंड हाफ डिग्री बोल रहे हैं। इसके लिए साइंटिफिक टर्म क्या है, इसको बोला जाता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। जो ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है Rajasthan में से कितने डिस्टेंस के लिए जाते हैं, जो कि यहाँ पे जस्ट 27 मिनट है। 27 मिनट यानी कि कितने डिस्टेंस को कवर कर रही है, 26 किलोमीटर को कवर कर रही है। अब ras ये नहीं पूछेगा कि 26 किलोमीटर 27 मिनट, वो ये पूछेगा कि कौन से विलेज से होके पास हो रही है। ये डूंगरपुर के किस विलेज से होके जा रही है, चीकली विलेज से जा रही है, राइट। और ये बांसवाड़ा के कुशलगढ़ से होते हुए जाती है ये, ठीक है। यहाँ तक कवर हो गया, ओके। अगर स्पीड हो रहा हो तो बता दीजिएगा, थोड़ा सा एक बार और रिकॉल करवा देते हैं, ठीक है। मैं दोबारा से बता देता हूँ, हम किस लैटिट्यूड की बात करें, 23 एंड हाफ नॉर्थ लैटिट्यूड की बात कर रहे हैं, और इसको हम क्या बोलते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। Rajasthan में इसका कितना ड्यूरेशन है, 27 मिनट बोला जाता है इसको, जहां पे एक जो ये साइन देख रहे हो इसका मीन्स होता है मिनट, ठीक है। नेक्स्ट, इसकी टोटल लेंथ कितनी है Rajasthan में, 26 किलोमीटर, और किन दो डिस्ट्रिक्ट से होके जाती है, बांसवाड़ा और डूंगरपुर से होके जाती है। बांसवाड़ा के कुशलगढ़ से जाती है, और जो डूंगरपुर है, डूंगरपुर के किस विलेज से जाती है, चीकली विलेज से होके जाती है, राइट। अब यहां से आपसे क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है, क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि Rajasthan का कितना percent area tropic of cancer से ऊपर है। तो कितना percent area tropic of cancer से ऊपर है, 99% जो एरिया है Rajasthan का वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ऊपर आता है, राइट। यहां तक आ गया समझ में, बताइए बताइए बताइए, यहां तक आ गया समझ में, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा हम इंडियन ज्योग्राफी की तरफ मूव करते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो ऑप्शंस बनते हैं इंडियन ज्योग्राफी के अंदर से भी बनाए जा सकते हैं। जैसे कि क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है किस किस स्टेट से आपकी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होती है। यहाँ पे सारे नाम लिखे हुए हैं, हम नाम को ना देख के हम सीधा किसकी तरफ मूव करते हैं, जो मैप है उसको देखते हैं, ताकि जो पिक्टोरियल मेमोरी है वो हमारी स्ट्रांग हो जाए। ये कौन सा लैटिट्यूड है, this is 23 and half degree, जिसको हम बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है। शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं मैं सारे वर्ड। सबसे पहले कौन सी डिस्ट्रिक्ट आती है, सब नॉट डिस्ट्रिक्ट, ये स्टेट अभी कवर कर रहे हैं हम, गुजरात। सबसे पहले कौन सा स्टेट है, गुजरात। नेक्स्ट कौन सा स्टेट आता है यहाँ पे, Rajasthan. अगर आप देख रहे हैं बिल्कुल जरा सा हिस्सा है यहाँ पे Rajasthan का है, इसलिए मैंने आपको मेंशन किया पहले 26 किलोमीटर का जस्ट एक एरिया है जहां से आपके ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जाती है। दो डिस्ट्रिक्ट कौन सी है, बांसवाड़ा और डूंगरपुर। देखिए इतनी बार मल्टीपल टाइम नाम लिए जाएंगे ताकि आपको क्लास की क्लास में याद हो जाए कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट है, कितना साइज है और कितने मिनट है। 27 मिनट है, राइट। कितने परसेंट Rajasthan अपवर्ड है, मतलब जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ऊपर है, 99% एरिया है। पहली हो गई आपकी गुजरात जो स्टेट है, जो कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को यहाँ पे इंटरसेक्ट करते हुए दिख रहा है आपको। नेक्स्ट आता है आपका मध्य प्रदेश दूसरे नंबर पे, उसके बाद आता है छत्तीसगढ़, नेक्स्ट आता है आपका झारखंड, ये हो गया थर्ड नंबर पे, ये हो गया फोर्थ नंबर पे। फिफ्थ नंबर पे आपका आता है वेस्ट बंगाल, ये आगे इस तरीके से पूरा ऊपर तक जाएगा और इसको बोलते हैं चिकन स्नेक, सिलीगुड़ी कॉरिडोर इसका बोला जाता है। और ये 2017 के अंदर जो डोकलाम इशू हुआ था उस टाइम ये क्राइसिस डोकलाम इशू इसलिए हुआ था और इंडिया का स्टैंड ऑफ क्या था, अगर यहाँ पे इस पर्टिकुलर एरिया में अगर चाइना ने अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्डअप कर लिया तो they can easily cut this chicken neck, और जो एंटायर जो आपका ये वाला पार्ट है इसको मेनलैंड इंडिया से आ, क्या कर सकते हैं, डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि सर बांग्लादेश से जाके तो हम इजीली कनेक्ट कर सकते हैं, बांग्लादेश ने सीधा मना कर दिया कि आ, हम यहाँ पे कोई भी पासेस नहीं देने वाले हैं, ऑल्दो बांग्लादेश इंडिया का बहुत अच्छा फ्रेंड है। तो इंडिया ने यहाँ से अपना एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है, ठीक है, कालादान रिवर प्रोजेक्ट है उसका नाम। ये सारे आपके करंट अफेयर की हैं, ये जितनी भी न्यूज़ है आपकी। वापिस आते हैं, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ये कौन सा है, झारखंड, देन वेस्ट बंगाल, फिर आपका ये छोटा सा एरिया दिखता है, इसको ये कौन सी स्टेट है आपकी, त्रिपुरा। उसके बाद आता है मिजोरम। तो टोटल कितनी स्टेट है जिसमें से पास हो रहा है, टोटल सेवन स्टेट है। यहां से स्टार्ट करते हैं, ये कौन सी है, मिजोरम, त्रिपुरा, वेस्ट बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, वेस्ट बंगाल एंड गुजरात। तो बैकवर्ड और फॉरवर्ड दोनों हो सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन किस तरीके से किया जाता है, arrange in sequential manner from east to west, या फिर पूछा जा सकता है वेस्ट टू ईस्ट। अगर वेस्ट टू ईस्ट की बात करें, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल एंड ये कौन सा है, त्रिपुरा। नेक्स्ट आता है मिजोरम। इसका रिवर्स, ये सारी जो चीजें हैं आपको बाय हार्ट होनी चाहिए, क्योंकि ये जो पॉइंट्स होते हैं ना, ये होते हैं आपके नंबर इंक्रीज करने के लिए, राइट। जैसे इस बार एक क्वेश्चन आया था गुची, ये एक ऐसा रैंडम टॉपिक है जो मल्टीपल बुक्स मतलब कॉमनली नहीं मिलता है, तो इस तरीके का क्वेश्चन अगर आप छोड़ना चाहें तो छोड़ सकते हैं, लेकिन ये जो आपकी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, अगर इसके बेस के ऊपर कोई भी क्वेश्चन आता है, इट मस्ट बी अटेम्प्टेड, और ये सही होने चाहिए आपके, राइट। तो अभी तक हमने क्या क्या कवर कर लिया, 23 एंड हाफ नॉर्थ लैटिट्यूड को क्या बोलते हैं, कवर हो गया है। Rajasthan के किस विलेज से जाते हैं, किस डिस्ट्रिक्ट से जाते हैं, वो भी हमने कवर कर लिया है। उसके बाद ये लास्ट लाइन क्या बता रही है, इसको एक बार हम कवर करते हैं एक डिफरेंट मैप में। लेट सपोज एक यहाँ पे मैं बिल्कुल रफ डायग्राम बना रहा हूँ Rajasthan के मैप का, ठीक है। हाँ, किसी को ये Rajasthan के मैप के जैसा लग नहीं रहा, लेकिन कोई बात नहीं, हमारा काम हो जाएगा। ये जो एरिया है, यहाँ से आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास हो रहा है, ठीक है। अगर जो सन है कहाँ पे है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे, तो सबसे ज्यादा जो ऑब्लिक सन रेज है कहाँ पे पहुंचेंगी पूरे Rajasthan में, उसका आंसर है गंगानगर, ठीक है। सो गंगानगर ऐसी डिस्ट्रिक्ट है जहां पे सबसे ज्यादा तिरछी किरणें पड़ती है। ऑब्लिक का मतलब होता है तिरछी किरणें। अगर सन कहाँ पे आपका, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे है, ठीक है। आगे चले, अब जो हमने सन के बारे में बात की है, कुछ बेसिक बेसिक डिटेल्स हैं। और इस बार एक क्वेश्चन क्या पूछा गया था कि जो ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी को जो लॉन्गेस्ट जून के महीने में या फिर सिंपल क्वेश्चन क्या आया था, ये 2022 का है, लॉन्गेस्ट डे कब होता है? ऑप्शन क्या था? First half of June. Second option क्या था? Second half of June, first half of July, second half of July. तो यानी कि चार ऑप्शन दिए थे और एग्जैक्ट जिसको डेट पता है ट्वेंटी फर्स्ट जून को ही सबसे लॉन्गेस्ट डे होता है, तो उसके लिए जो आंसर है अटेम्प्ट करना बहुत आसान था। यानी कि इस बार का जो आपका पेपर था उसके अंदर ट्वेल्व क्वेश्चन ऐसे थे जिस अगर आपने अच्छे से तैयारी की थी ईजिली फर्स्ट रीडिंग के अंदर आप उसको क्या कर देते, अटेम्प्ट कर देते। जैसे मियावाकी जो मेथड है किससे रिलेटेड है, वो अर्बन एरिया के अंदर फॉरेस्ट डेवलपमेंट के लिए मियावाकी मेथड है, ठीक है। गुची क्या है, ये अपने आप में एक फंगस है, ठीक है। अगर जिसको इतना भी पता होता वो बड़े ईजिली एलिमिनेट करके आंसर तक पहुंच जाता। तो अभी हम वापस आते हैं अपने ras के लेवल पे कि ras और यूपीएससी मैं इसलिए बताते हुए चल रहा हूँ ताकि अगर आप ये टॉपिक पढ़ रहे हो तो आपको थोड़ा सा ये भी आइडिया रहेगा कि आपका साइड बाय साइड ये और भी सब्जेक्ट के साथ क्या होते हैं, इंटरलिंक होते हैं, या फिर और भी जो एग्जाम्स आते हैं उसके अंदर पूछे जाते हैं। नेक्स्ट कौन सी डेट की बात कर रहे हैं हम? ट्वेंटी फर्स्ट जून की बात कर रहे हैं। ट्वेंटी फर्स्ट जून यानी कि जो सन है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की अगर हम बात करें तो कौन सी डिस्ट्रिक्ट हो जाएगी आपकी? बांसवाड़ा। और बांसवाड़ा के कौन से जगह से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास आता है, अभी पिछली स्लाइड में देखा है, वो है कुशलगढ़, राइट। अगर कुशलगढ़ के ऊपर बांसवाड़ा में ये जो सन की एग्जैक्ट मींस वर्टिकल रेज आ रही है तो सबसे ऑब्लिक रेज कहाँ जाएंगी, ये अभी पिछली स्लाइड में और पिछले दो मिनट के डिस्कशन में हमने ये देखिए ये बनाया है डायग्राम, ये वाला सेम वही पॉइंट अभी यहाँ पे रिपीट हुआ है। देखिए यहाँ पे मेरे पास दो ऑप्शन थे, या तो मैं हैंड राइटिंग में फॉर्मेट में आपको देता, लेकिन हैंड राइटिंग के फॉर्मेट में ये लेक्चर लंबे बहुत हो रहे थे और मुझे कंटेंट आपको मैक्सिमम डिलीवर करना है मिनिमम टाइम में, इसलिए मैं आपको इस स्लाइड की फॉर्मेट में आपको चीज़ें प्रोवाइड कर रहा हूँ ताकि इसको आप पॉज करके नोट्स बनाना चाहो तो वो भी पॉसिबल है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि जो हैंड राइटिंग है वो समझ में नहीं आती किसी स्टूडेंट को। नेक्स्ट पॉइंट अगर हम बात करें, जो माही रिवर है वो दो बार क्रॉस करती है किसको, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को, इसलिए इसके लिए क्या नाम दिया गया है, गोल्डन रेखा। अगर कोई भी आपसे अगर एक क्वेश्चन पूछता है कि गोल्डन रेखा स्टैंड्स फॉर, आप सिंपली किस रिवर को मेंशन करोगे, माही रिवर। अब इसके पीछे का रीजन क्या है, क्योंकि ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार पास करती है। नेक्स्ट, सबसे ऑब्लिक रेज Rajasthan में कहाँ किस डेट को पड़ती है, वो है 22 दिसंबर। अब सवाल ये आता है कि ऑब्लिक रेज Rajasthan में 22 दिसंबर को क्यों पड़ती है, उसके लिए एक छोटा सा कंसेप्ट है, हम वो समझ लेते हैं। देखिए ये आपकी अर्थ है और ये हो गया इक्वेटर। जो आपका मार्च से लेकर के जुलाई का टाइम होता है, सन किस तरफ मूव करता है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के। उसके बाद जुलाई के बाद वो धीरे धीरे शिफ्ट होना कहाँ स्टार्ट होता है, सदर्न हेमिस्फीयर की तरफ शिफ्ट होना स्टार्ट होता है। अगर सन आपका सदर्न हेमिस्फीयर में है तो यानी कि जो अब सन रेज है कैसी आएंगी, ऑब्लिक आएंगी, राइट। तो यहाँ पे हमने किस डेट के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, 22 दिसंबर की बात कर रहे हैं। अब 22 दिसंबर को ही ऑब्लिक रेज पूरे Rajasthan में क्यों आई है, वो इसलिए क्योंकि सन किस डायरेक्शन में है या फिर किस हेमिस्फीयर में, it's in northern hemisphere और सदर्न हम्म सदर्न हेमिस्फीयर। फ्लो फ्लो में आप भी ऐसे कुछ आंसर दे जाते हो।
राइट। नेक्स्ट, अगर मैं यहाँ पे जून की 21 जून की बात करूं, ये दोबारा से पॉइंट रिपीट हुआ है क्योंकि ये इसी सीक्वेंस के अकॉर्डिंग ये कंसेप्ट आता है, राइट। तो 22 को एंटायर Rajasthan में सबसे ऑब्लिक है। 21 जून को सबसे ज्यादा ऑब्लिक कहां मिलेगा आपको? श्रीगंगानगर के अंदर। सबसे लंबा दिन Rajasthan में कौन सी तारीख को आता है? 21 जून। सबसे लंबी रात किस डेट को आती है? 22 दिसंबर। ये तो वेरी इजी टॉपिक्स है, राइट। 21 मार्च और 23 सितंबर को डे और नाइट दोनों क्या होते हैं? इक्वल होते हैं। तो आई होप आज का जो लेक्चर है बिल्कुल एकदम क्रिस्प है। आई थिंक 13 मिनट का ये वीडियो लेक्चर बनाए, इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें हमने कवर कर ली है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इंडिया के लेवल पे भी कवर कर लिया हमने, और जो Rajasthan है कौन से कौन से डिस्ट्रिक्ट से क्रॉस होता है, लेंथ क्या है, कितने परसेंट है, वो हमने कवर कर लिया है। तो आज के लेक्चर को हम यहीं पे ही स्टॉप करते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, जिसके अंदर हम जो बाउंड्रीज है उनके बारे में बात करेंगे, इंटरनेशनल बाउंड्री, इंटरस्टेट बाउंड्री, ठीक है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। अगर कोई डाउट है नीचे कमेंट में पूछ सकते हो। तब तक मेरी तरफ से सबको नमस्कार।